नमस्कार साथियों, जय Rajasthan. Daily Rajasthan current affairs के सेशन में आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों 11 अप्रैल 2024। इस सेशन के अंदर साथियों जितने ही महत्वपूर्ण Rajasthan Current Affairs के क्वेश्चन बने हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ ही उन प्रश्नों से जुड़े जो महत्वपूर्ण तथ्य आपसे पूछे जा सकते हैं उस पर भी जानकारी साझा करूंगा और अंत में साथियों अपने जो इंपॉर्टेंट बनेगा सूजन सार से उस पर भी चर्चा करेंगे। साथियों मेरा प्रयास रहता है कि 10 मिनट की क्लास हो, इससे बाहर आपका Rajasthan Current Affairs जाएगा नहीं। कम समय में क्वालिटी कंटेंट देने का प्रयास मैं कर रहा हूं। यह प्रयास आपको सार्थक लग रहा है तो इस सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। शुरुआत करेंगे साथियों। शुरुआत के अंदर अपने पहले तीन महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो साथियों जनवरी, फरवरी व मार्च महीने के अंदर Rajasthan Current Affairs के बने हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि सफाई के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए प्रदेश के किस हेरिटेज को सम्मानित किया गया, तो आंसर होगा नगर निगम जयपुर हेरिटेज को है जो साथियों सम्मानित है जो किया गया था। सफाई के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए प्रदेश के किस हेरिटेज को सम्मानित किया गया, तो आंसर हो जाएगा नगर निगम जयपुर हेरिटेज को है जो साथियों सम्मानित किया गया था। नई दिल्ली के अंदर साथियों राष्ट्रपति महोदया द्रौपदी मुर्मू के द्वारा है जो सम्मानित किया गया था, तो अपने लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय की राष्ट्रीय विज्ञान संग्रहालय परिषद की ओर से प्रदेश के किस जिले में नेशनल साइंस सेंटर है जो बनाया जा रहा है, ये इंपॉर्टेंट साथियों रहने वाला क्वेश्चन है। आपसे पूछा है कि भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय की राष्ट्रीय विज्ञान संग्रहालय परिषद की ओर से प्रदेश के किस जिले के अंदर साथियों नेशनल साइंस सेंटर बनाया जा रहा है, तो आंसर होगा साथियों बीकानेर के अंदर। कहां पर है? बीकानेर के अंदर साथियों ये नेशनल साइंस सेंटर है जो बनाया जा रहा है। इसकी जो लागत है वो 15 करोड़ रुपए आएगी। और अगर पहला आपसे पूछे साइंस सेंटर अपने कहां पर है, तो साथियों वो है अपने उदयपुर के अंदर। ये भी अपने को याद रखना है। अगर पूछा जाए कि पहला साइंस सेंटर कहाँ है, तो अपने साथियों कहाँ पर है? उदयपुर के अंदर है। दूसरा क्वेश्चन है, थाईलैंड के पटाया में आयोजित वर्ल्ड रो पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता के अंदर पलक चौहान ने साथियों कौन सा पदक जीता, तो पलक चौहान के द्वारा साथियों स्वर्ण पदक जीता गया था और ये बांसवाड़ा की रहने वाली है। कहाँ की रहने वाली है? बांसवाड़ा की रहने वाली है। ये साथियों अपने तीन रिवीजन के क्वेश्चन थे। अब अपने साथियों आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि दिल्ली में आयोजित exclusive and extraordinary beauty and personality pageant का खिताब है जो किसने जीता है? कि नई दिल्ली में साथियों एक प्रतियोगिता आयोजित हुई थी, उसका नाम था exclusive and extraordinary beauty and personality pageant. उसके अंदर साथियों खिताब किसने जीता, तो साथियों अपने प्रदेश की हैं लक्षिता शर्मा। कौन है? लक्षिता शर्मा है साथियों अपने राजस्थान की। इन्होंने वहां पर साथियों है जो खिताब जीता है। अब ये आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि लक्षिता शर्मा का जो संबंध है वो राजस्थान के किस जिले से है, तो आंसर रहेगा साथियों ये जयपुर की रहने वाली है। कहाँ की? लक्षिता शर्मा जी का संबंध कहाँ से हो जाएगा? तो इनका संबंध रहेगा जयपुर से। तो अपने लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, लक्षिता शर्मा जी ने ये खिताब जीता है और ये कहाँ की रहने वाली हैं? तो ये जयपुर की रहने वाली हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि शेखावाटी के पहले रोपवे की शुरुआत है जो कहाँ पर की गई है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, पूछा जा सकता है। आपसे पूछा है शेखावाटी के पहले रोपवे की शुरुआत है जो कहाँ की गई है, तो साथियों आंसर हो जाएगा जीण माता मंदिर के अंदर इसकी शुरुआत है जो की गई है। जीण माता मंदिर में साथियों शेखावाटी के पहले रोपवे की शुरुआत की गई है। सीकर जीण माता मंदिर में साथियों शेखावाटी के पहले रोपवे की शुरुआत है जो की गई है। जीण माता का लखी मेला साथियों अब आपको ही पता शुरू हो गया है। इसके तहत साथ ही साथियों 500 मीटर लंबाई के रोपवे की शुरुआत की गई है। कितने? 500 मीटर का साथियों ये रोपवे रहने वाला है। इसको साथियों बनाने में करीब है जो एक साल का समय लगा है। अब इसको साथियों शुरुआत कर दी गई है। तो शेखावाटी का पहला रोपवे जीण माता मंदिर से साथियों इसकी शुरुआत की गई है और ये 500 मीटर का रहने वाला है। ये भी अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि गोवा में आयोजित हुई federation cup body building men's physique championship में प्रदेश के अमित जांगिड़ ने कौन सा पदक जीता है। आपसे पूछा है साथियों कि गोवा में आयोजित हुई federation cup body building men's physiques physique championship थी साथियों, उसके अंदर अपने प्रदेश के बॉडी बिल्डर हैं अमित जांगिड़ जी। कौन है? अमित जांगिड़ जी हैं। इनके द्वारा साथियों वहां पर है जो कौन सा पदक है जीता गया था, ये आपसे पूछा है, तो आंसर हो जाएगा साथियों अमित जी ने वहां पर स्वर्ण पदक जीता है। मेंस फिजिक जो कैटेगरी होती है साथियों बॉडी बिल्डिंग की, उसके अंदर अपने प्रदेश के हैं साथियों अमित जांगिड़ जी, उन्होंने वहां पर स्वर्ण पदक जीतकर अपने राजस्थान का नाम रोशन किया है। इसके साथ ही साथियों अमित जांगिड़ का जो चयन है वो मालदीव में होने वाले साउथ एशिया चैंपियनशिप के लिए किया गया है। मालदीव में होने वाली साउथ एशिया चैंपियनशिप के लिए भी साथियों अमित जांगिड़ का है जो चयन किया गया है। तो अपने लिए इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है रहने वाला है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है साथियों कि लोकसभा चुनाव में प्रथम चरण में शत प्रतिशत मतदान के लिए, लोकसभा चुनाव में प्रथम चरण में शत प्रतिशत मतदान के लिए सतरंगी सप्ताह है जो कब से शुरू हुआ है, तो आंसर हो जाएगा साथियों 10 अप्रैल से। कब से? 10 अप्रैल से साथियों इसकी शुरुआत है जो की गई है। ये सात दिवसीय कार्यक्रम है। इसके तहत साथियों 10 अप्रैल से 16 अप्रैल तक लोगों को मतदान के लिए जागरूक किया जाएगा। कब से कब है? 10 अप्रैल से साथियों इसकी शुरुआत हुई है और 16 अप्रैल तक ये चलेगा, यानी ये सात दिवसीय रहने वाला है। क्या है ये? सात दिवसीय रहने वाला है। लोकसभा चुनाव में प्रथम चरण में शत प्रतिशत मतदान के लिए सतरंगी सप्ताह कब से शुरू हुआ है? 10 अप्रैल से। और प्रथम चरण की चुनाव है जो साथियों 17 अप्रैल को होने हैं। तो इसलिए साथियों इसकी शुरुआत की गई है लोगों को जागरूक करने के लिए कि ज़्यादा से ज़्यादा जो मतदान हो सके। तो अपने लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है रहने वाला है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी पुरुष क्रिकेट प्रतियोगिता का खिताब जीतने वाली ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी पुरुष क्रिकेट प्रतियोगिता का खिताब जीतने वाली प्रदेश की पहली यूनिवर्सिटी कौन सी बनी है? आंसर होगा जगदीश प्रसाद जामरवाल टिबड़ेवाला झुंझुनू की जो यूनिवर्सिटी है साथियों वो ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी पुरुष क्रिकेट के अंदर है प्रतियोगिता का खिताब जीतने वाली है, जो प्रदेश की पहली यूनिवर्सिटी बनी है। तो इंपॉर्टेंट ये रहने वाला है। फाइनल मुकाबले में वीर बहादुर सिंह हैं पूर्वांचल यूनिवर्सिटी को इन्होंने हराया था, तो अपने लिए भी इंपॉर्टेंट है रहने वाले हैं कि किसको इसने हराया था। अगले क्वेश्चन पर बात करें साथियों, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने किस पक्षी के संरक्षण हेतु दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए ऐतिहासिक है जो फैसला दिया है? तो आंसर हो जाएगा साथियों गोडावण ग्रेट इंडियन बस्टर्ड पर। साथियों पहले एक दिन हमने पढ़ा था कि इसके लिए एक समिति बनाई गई थी कि सर्वोच्च न्यायालय ने किस पक्षी के संरक्षण हेतु दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए ऐतिहासिक फैसला किया है। इसके अंदर साथियों तीन सदस्यीय कमेटी बनाई गई थी, जिसके अंदर साथियों जो मुख्य न्यायाधीश थे अपने डी वाई चंद्रचूड़, उनके द्वारा ये फैसला दिया गया है कि जहां पर ये साथियों जो गोडाउन पक्षी पाए जाते हैं, अगर वहां पर किसी भी प्रकार के बिजली के तारों की कोई भी लाइन है तो उसको भूमिगत किया जाएगा, यानी इनको जो अपने गोडाउन पक्षी हैं उनका किसी भी प्रकार से है जो हानि नहीं होनी चाहिए, यानी इनकी जो कई बार करंट लगने से मृत्यु हो जाती है उसको इसके लिए रोका जाएगा। और उसके साथ साथियों अनुच्छेद चौदह व इक्कीस का है जो प्रयोग किया गया था, अनुच्छेद चौदह व इक्कीस का साथियों इसके अंदर है जो प्रयोग किया गया था, ये भी अपने को याद रखना है। और ये फैसला साथियों मुख्य न्यायाधीश जो अपने सुप्रीम कोर्ट के हैं डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता में ये समिति ने ये फैसला है जो दिया है, तो अपने लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रहने वाला है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि जवाहर कला के अंदर जयपुर का कौन सा स्थापना दिवस है जो मनाया गया? तो आंसर हो जाएगा साथियों इकतीसवां। जवाहर कला के अंदर जयपुर का कौन सा स्थापना दिवस है जो बनाया गया था? तो आंसर हो जाएगा इकतीसवां साथियों स्थापना दिवस है जो बनाया गया था। अब अपने साथियों सूजस के अंदर भी देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट चीज अपने एग्जाम में पूछी जा सकती है। इसके अंदर साथियों मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने ईवीएम और वीवीपैट की कमीशनिंग का औचक निरीक्षण है जो किया है, इस प्रकार की जो न्यूज है उसके अंदर बताया गया है। इसके अलावा साथियों हम भी नाचेंगे गाएंगे वोट डालकर आएंगे। प्रथम चरण में शत प्रतिशत मतदान के लिए सतरंगी सप्ताह शुरू है, 16 अप्रैल तक ये चलने वाला है। इस पर अपने बात भी की है। ये सात दिवसीय रहने वाला है, सात दिवसीय सतरंगी सप्ताह शुरू है। उद्देश्य साथियों इसके अंदर यही है कि ज्यादा से ज्यादा मतदान हो सके, ये इसके अंदर साथियों बताया गया है। प्रथम चरण साथियों अपने उन्नीस अप्रैल को है, सॉरी मैंने आपको है जो सत्रह अप्रैल बता दिया था, तो प्रथम चरण के जो चुनाव है साथियों वो उन्नीस अप्रैल को रहेंगे। तो ये था साथियों अपने important session Rajasthan current affairs का। अगर ये सेशन आपको पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। कम समय में क्वालिटी कंटेंट के लिए जुड़े रहिएगा Infusion Notes से। धन्यवाद।